हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to the channel. तो आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ egg maggi की रेसिपी जो खाने में बड़ी ही टेस्टी होती है। तो चलिए ये रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले ले लिया है पैन। पैन को मैंने थोड़ा सा मैंने गरम कर लिया है और उसके बाद मैंने डाले हैं यहाँ पर दो चम्मच बटर। आप बटर भी डाल सकते हैं, घी भी डाल सकते हैं या जो रिफाइंड ऑयल होता है आप वो भी डाल सकते हैं, आपकी चॉइस है, आप जो भी डालिएगा, बस थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आ जाता है ये बटर वगैरह डालने से। और उसके बाद मैंने यहाँ पर प्याज जो है बारीक काट के रख लिए थे और यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं यहाँ पर प्याज। और प्याज को आपको एक पहले स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा पकाना है, एकदम पूरा ब्राउन नहीं करना, तब तक पकाते रहना है, इसको तब तक चलाना है जब तक जो प्याज है इसका जो कलर है हल्का सा चेंज ना हो जाए। इस तरीके से देखिए थोड़ा सा इस प्याज का कलर चेंज हो गया है, क्योंकि हमें और भी चीज़ें भी डालनी है तो उसके साथ भी हमारी ये सब प्याज वगैरह सब पकते रहेंगे। और अब मैंने डाल लिया है टमाटर, ये भी मैंने बारीक काट लिया था, इसको भी थोड़ा सा चलाऊंगी और उसके बाद मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक। नमक आपको एकदम हल्का सा डालना है, अगर ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा नमक का टेस्ट आ जाएगा, क्योंकि जो मसाला होता है मैगी का उसमें ऑलरेडी सब कुछ होता ही है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला है नमक, क्योंकि नमक डालने से जो टमाटर वगैरह है अच्छी तरह से ये पक जाएंगे। और टमाटर भी आप थोड़े से ही डालिएगा, क्योंकि जो टमाटर अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो इसमें भी खट्टा टेस्ट आ जाएगा जो egg maggi में अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मैंने दोबारा से इसको मैं अच्छी तरह से चला लूँगी जब तक जो टमाटर है हमारे अच्छी तरह से पक ना जाए और ये जो प्याज है ये भी दोनों अच्छी तरह से मीन्स पक ना जाए, तब तक इसको मैं हल्का सा चलाती रहूँगी और थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी। और ये देखिए एकदम इसका कलर दोनों का है चेंज हो गया है टमाटर और प्याज का। और अब मैं यहाँ पर डालूँगी मैगी मसाला। तो मैं यहाँ पे तीन मैगी ले रही हूँ, तो मैं यहाँ पर तीन मैगी मसाला के पैकेट यहाँ पे मैंने ये देखिए सारे तीन जो मैगी मसाला है मैंने इनको डाल दिया है। और एक बार दोबारा से और अच्छी तरह से मैं पका लूँगी, पहले चलाऊँगी और उसके बाद मैं अच्छी तरह से यहाँ पर पका लूँगी। ये देखिए इसका भी कलर अब चेंज हो गया है, तो ये भी हमारी दोनों अच्छी तरह से पक गए हैं। तो आपको एकदम पूरा जलाना नहीं है, नहीं तो अगर आप ये पूरा मैगी मसाला ये जो दाल वूल कर प्याज टमाटर करेंगे तो यहाँ पर अच्छी ये नहीं तो जल जाएगा। तो आपको इतना पकाना है कि थोड़ा ठीक लगे। तो मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं चार अंडे। अगर आपने मान लो तीन मैगी ली है तो यहाँ पर मैंने डाले हैं चार अंडे, मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं ताकि जो हम मैगी का जो egg maggi बना रहे हैं थोड़ा सा एग का टेस्ट अच्छा आ जाए, तो इसलिए मैंने एक एक्स्ट्रा यहाँ पर अंडा डाला है। अगर आप तीन, अगर आप तीन मैगी ले रहे हैं और अगर आपको तीन ही अंडे डालने हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर चला लिया था और ये जो है एग का थोड़ा सा देखो कलर जो पहले लिक्विड सा फॉर्म हो रहा था तो तो यहाँ पर थोड़ा सही बन गया है। जैसे आप एग भुजिया बनाते हैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा हो गया है। और यहाँ पर मैंने डाल लिया है, पानी डाल लिया है और पानी आप थोड़ा कर कर के डालिएगा, एकदम से ज़्यादा नहीं डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा पानी हो जाएगा और कम पानी डालोगे तो सूखी मैगी बन जाएगी पूरी। तो मैंने दोबारा से यहाँ पर पानी डाल दिया है और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ मैगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीन मैगी ले ली है और इसको मैं थोड़ा सा तोड़ तोड़ के डाल रही हूँ ताकि जो सारी जो मैगी है इसके अंदर से अच्छी तरह से पक जाए। और यहाँ पर मुझे पानी लग रहा था कम, तो यहाँ पर मैंने दोबारा से थोड़ा सा और पानी डाल लिया है। पानी आप थोड़े थोड़े करके डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा डालेंगे तो सारा जो टेस्ट वगैरह है, फ्लेवर वगैरह है, सब ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर पानी आप थोड़ा करके डालिएगा। तो मैंने अब इसको ढक दिया है, थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए हल्की सी अभी पक चुकी है। तो यहाँ पे फिर पानी कम, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा और पानी डाल लिया है और अब इसको मैं थोड़ा सा चला लूँगी। और इसको मैं चलाने के बाद दोबारा से मैं इसको अच्छी तरह से ढक लूँगी। ढकने के बाद ये थोड़ा पक, अगर अच्छी तरह पक जाएगा तो मैं यहाँ पर अब एकदम से दोबारा चला लूँगी। तो ये देखिए मैगी बन के हो गई है रेडी, एकदम से जो मैगी egg maggi है एकदम बन के रेडी हो गई है, अच्छी तरह पक गई है। और मैंने यहाँ पर गैस वगैरह सब बंद कर दी है। तो ये देखिए हमारी यहाँ पर हो गई है egg maggi एकदम बिल्कुल खाने के लिए रेडी हो गई है। तो ये देखिए कितना अच्छी लग रही है यहाँ पर ये egg maggi. तो ये देखिए अगर हम ये जब खाएंगे जो छोटे-छोटे जो एग के बाइट्स लगते हैं वो बड़े ही टेस्टी लगते हैं। तो आप भी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अब मैं इसको अलग से आप किसी में भी सर्व कर लीजिएगा, प्लेट में, बाउल में, मतलब आपको जिसमें भी आपको सर्व करना है। तो यहाँ पर मैंने अलग से प्लेट में यहाँ पर सर्व करने के लिए निकाल दिया है। तो ये थी मेरी आज की egg maggi की रेसिपी। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe, Like और शेयर ज़रूर करिएगा।